हेलो दोस्तों, तो Web Design Tutorial में आपका स्वागत है और मैं हूं रोशन और स्वागत करता हूं आपके चैनल tech and ithub में। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि क्लास क्या है, ठीक है, HTML में क्लास क्या है। तो जैसा कि मैं आप देख रहे हैं, आप यहाँ पे देख रहे होंगे डॉक टाइप लिखा हुआ है HTML, यानी कि क्या ये डॉक्यूमेंट का टाइप मैंने बताया था पिछला वीडियो में कि ये डोको जो HTML डॉक्यूमेंट का किस टाइप का ये डॉक्यूमेंट है, HTML का टाइप का, ठीक है। एंड यहाँ पे head, head close and then body. तो मुझे कंटेंट जो भी लिखना होता है किस में लिखते हैं, बॉडी में। एंड स्टाइलिंग मुझे जो करना होता है या फिर जो भी कोई कोड लिंक करना होता है वो क्या करते हैं, हेड के अंदर में करते हैं, ठीक है। यहाँ से हेड ओपन है, हेड क्लोज है, ठीक है। जो भी करना है मुझे इसी के अंदर में करना है। यहाँ पे टाइटल में लिखा हुआ है, तो आप मैंने पिछला वीडियो में बता ही दिया था, यहाँ पे मैंने टाइटल लिख दिया Web Design Tutorial, ठीक है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि क्लास होता क्या है। सबसे बड़ी बात है कि HTML में क्लास होता क्या है, ठीक है। तो और आईडी क्या होता है। पहले बार HTML में दो चीज़ें होती है, एक देखो यहाँ पे एक होता है क्लास एंड एक होता है आईडी, ठीक है। क्लास का जो सिंबल होता है वो डॉट होता है एंड जो आईडी का जो सिंबल होता है, ओ सॉरी, एंड आईडी का जो सिंबल होता है वो हैश होता है, ठीक है। क्लास डॉट, ये चीज़ आपको याद रखना होगा, class means dot, ID means hash, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखना होगा। मैं इसे कंट्रोल एक्स करूं, मैं आपको यहाँ पे याद रखने के लिए मैं इसको सेव करके कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। आप याद रखिएगा, class means dot, ID means hash. तो मेरा पहला क्लास मैं क्लास के ही बारे में ले लेता हूँ कि क्लास क्या है। मैं then मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको आईडी बता दूंगा, ठीक है। सेम है, अगर एक चीज़ समझ जाओगे ना तो ये आईडी भी समझ जाओगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पे एक, मैं एक डिव ले लेता हूँ, ठीक है। आपको इस चीज़ के बारे में पता होनी चाहिए, एक डिव होती है, ठीक है, माने कि एक ये, एक ये डिवीज़न हो गया। अब आप इसको जो भी हाइट विड्थ दे दो, देन आप ये एक सेक, एक, एक होता है सेक्शन, सेक सेक्शन, ठीक है, एक सेक्शन होता है। यानी कि मेरा कहने का मतलब है, ये क्या है, मेरा कहने का मतलब है कि ये एक डिव है, ठीक है, ये एक डिव है, तो मैंने इसको डिव में ले लिया। अब मेरा कहने का है कि ये पूरा जो है ये एक सेक्शन है, ठीक है, ये एक सेक्शन है। मेरा कहने का मतलब कि मैं इतना को चाहता हूँ कि एक सेक्शन बना दूं और ये डिव, ये डिव, ये डिव, ये डिव, जो भी आपको सब दिख रहा है डिव, डिव मैं कर दूं एंड ये पूरा जो एक है सेक्शन है। तो आपको इससे पता क्या चलेगा कि ये जो पूरा सेक्शन है ये एक सेक्शन है, ठीक है। आप इस सेक्शन आईडी के अंदर में लिखोगे तो ये आपको पता चलेगा पूरा एक ये सेक्शन है, और उसके अंदर में डिव लिखेगे लिखोगे पता, पता चलेगा अच्छा ये एक डिव है, ये एक डिव है, ये एक डिव है, ठीक है। तो ये आपको पता चलते हैं। तो ये होता है डिव एंड सेक्शन, ठीक है। आप कोई भी आप चीज़ ले सकते हो, डिव भी ले सकते हो, सेक्शन भी ले सकते हो, नो इशू, ठीक है। तो मैं चलता हूँ, एक डिव लेता हूँ एंड डिव को, मेरा कीबोर्ड खराब है यार, एंड डिव को क्लोज कर दिया, ठीक है। एंड डिव, अब मेरा कहने का मतलब कि ये एक डिव ले लिया मैंने, ठीक है। इसका कोई एक आइडेंटिफायर होगा ना, पहला तो आइडेंटिफायर ये है, एक डिव है, ठीक है। जैसा कि मैंने यहाँ पे कुछ नहीं लिया, ना इसका क्लास लिया, ना आईडी लिया, मैं इस कुछ नहीं लिया। और स्टाइलिंग करने के लिए आपको पता ही है, हेड के अंदर में स्टाइल करते हैं, इनलाइन से जो भी होता है यहाँ करते हैं हम लोग, यहाँ पे स्टाइल लिख के। एंड देन इंटरनल जो होता है वो हम लोग हेड और head close, head open and head closing के बीच में करते हैं। और एक्सटर्नल तो पता ही आपको, बाहर से वो फाइल हम लोग यहाँ पे लिंक करवाते हैं, ठीक है। तो ये मैं इंटरनल से इसका यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, तो ये स्टाइल के अंदर मैं जाऊँगा एंड मैं चाहूँगा कि ये वाले डिव को एक्सेस करके इसका कुछ मैं देखो, अभी कंट्रोल ए सेव करो, कॉपी फाइल पाथ करो, यहाँ पे जाओ एंड रिफ्रेश करो, तो कुछ नहीं दिख रहा आपको ना। यहाँ पे जो कि मैंने कुछ दिया भी नहीं, लेकिन मैं देखो यहाँ पे मैं डायरेक्ट किसको एक्सेस कर रहा हूँ, ये वाले डिव को। तो डिव को यहाँ पे मैं एक्सेस कर लिया, ठीक है। इसका मैं विड्थ दे देता हूँ मान लिया सौ पिक्सल एंड एंड हाइट सौ पिक्सल, ठीक है। And background background colour red, ठीक है। एंड देन रिफ्रेश करेंगे, देखो यहाँ पे ये आ गया ना, ये वाली। तो आप समझ रहे हो ना, यहाँ इसी ये जो है डिव मैंने लिया, ये डिव आ गया, इसको मैंने जो भी मैंने स्टाइलिंग किया यहाँ पे, वो क्या हुआ, यहाँ पे ब्राउजर में हमारा दिखने लगा। सेम अगर ऐसे ही तो ऐसा तो है नहीं कि मैं एक अगर ये मेरा यूट्यूब देख लो, सॉरी ये नेट रहने की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम है। आप कोई भी वेबसाइट देखते हो या नेट वेट सॉरी यूट्यूब देखते हो, कुछ भी देखते हो, यानी हाँ कुछ भी आप ब्राउजर पे देखते हो तो ना आपके बहुत छोटा सा दिखता है वो। कहने का मतलब है कि बहुत बड़ी बड़ी प्रोजेक्ट होती है, जैसे यूट्यूब हो गया, व्हाट्सएप हो गया, ट्विटर हो गया, ये सब जो भी चीज़ें हैं, तो कितनी बड़ी है, है ना, इतनी बड़ी, इतनी बड़ी ये है, इतनी बड़ी में भी क्या लगता है कि आपको ये छोटा एक, एक डिव में ये आपको पॉसिबल है। देखो ये कितना बड़ा है एंड ये कितना बड़ा है, छोटा सा है। तो कहने का मतलब कि ये एक डिव में पॉसिबल नहीं है कि आप बड़े बड़े प्रोजेक्ट बना सकते हो, ठीक है। मान लीजिए इसको मैं कॉपी किया, पेस्ट किया, मैं तीन बार इसको पेस्ट किया एंड देन रिफ्रेश किया, ठीक है। देखो एंड मैं चाहूँ तो यहाँ पे बी आर टैग लगा दूँ तो आपको पता चलता है। रुक, बी आर टैग लिया, ठीक है, देखो तीन हुआ। तो ऐसा तो है नहीं ना कि कोई भी वेबसाइट है जो कि पूरा आप जैसे यूट्यूब ही देख रहे हो, देखते हो तो क्या लगता है कि कोई भी वेबसाइट जब आप देखते हो तो ऐसा तो है नहीं कि ये वाला भी सेक्शन इसी कलर का हो, ये वाला भी सेक्शन इसी कलर का हो, ये वाला सेक्शन इसी कलर का हो, ठीक है। यहाँ पे कुछ और कलर है, यहाँ पे कुछ और है, यहाँ पे कुछ और है, ये सेक्शन कुछ और है, ये सेक्शन कुछ और बड़ा होता है, कोई छोटा होता है, ठीक है। लेकिन ये सेम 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 सब है, ठीक है। तो ये डिव मैंने यहाँ भी लिखा, डिव मैंने यहाँ भी लिखा, डिव मैंने यहाँ भी लिखा, और यहाँ पे डिव को एक्सेस किया तो ये करता क्या है कि डिव इसको जहाँ जहाँ भी मिला ना, ये विड्थ उसका सौ पिक्सल कर दिया, हाइट उसका सौ पिक्सल कर दिया, एंड बैकग्राउंड कलर ये रेड कर दिया, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं, अगर आप बड़े बड़े प्रोजेक्ट करोगे तो ऐसा डिव बहुत सारे बार डिव आएंगे, बहुत सारे बार सेक्शन आएंगे, बहुत सारे बार कुछ भी आएंगे, हेड आएंगे, पैराग्राफ आएंगे, कुछ भी आएंगे, ठीक है। तो उसके लिए इसी के चलते कि अगर जैसे मेरा ये सेक्शन छोटा है, ये मैं चाहता हूँ कि ये सेक्शन मेरा छोटा हो, ये चाहता हूँ कि ये बड़ा हो, ठीक है, ये चाहता हूँ कि इससे छोटा हो, तो क्या करना होगा, मैं अगर डिव को एक्सेस करूंगा तो सब क्या होगा, सब सेम, देखो आप देख रहे हैं ना, सब सेम साइज का है। इसीलिए हमारे पास एक आया है क्लास, ठीक है, डिव क्लास एंड डिव को क्लास, इसीलिए हमारे पास एक क्लास आया है, ठीक है। अगर इस क्लास का नाम मैं कुछ यहाँ पे दे दूं एंड इसी प्रकार से मैं कॉपी करूं, पेस्ट करूं, ब्रेक करूं इसे, ठीक है, तो ये एक डिव है एंड ये भी एक डिव है, ठीक है। तो पिछला बार से हम लोग क्या देख रहे थे, जो भी डिव था, देखो जो भी डिव था दोनों सेम ले रहा था, क्योंकि यहाँ से ये एक्सेस कर रहा था ये। लेकिन अब क्लास आ गया, तो क्लास जब आ गया तो क्लास को क्या है, ये एक यूनिक यूनिक आ, आ गया इसके पास, ठीक है, ये एक यूनिक हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लास है, क्लास का दे देता हूँ माई फर्स्ट डिव एंड ये second my S C C second div, ठीक है। अब मैं चाहूँ, देखो अभी भी सेम है, अभी भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये डिव ये डिव दोनों पे इम्प्लीमेंट हो रहा है, ठीक है। अब मैं चाहूँ कि नहीं यार, मुझे ये डिव है ना, ये डिव को कुछ और ज़्यादा बड़ा रखना है, ये डिव जो छोटा वाला डिव है ना, ये जो सेक्शन दिख रहा है आपको, इसको मैं मुझे इतना सा ही रखना है, लेकिन इसको बड़ा सा रखना है। तो इसी चीज़ के लिए हमारे पास क्या चीज़ आया, क्लास, ठीक है। क्लास, क्लास को क्या करते हैं हम लोग, डॉट से एक्सेस करते हैं, जैसे कि यहाँ पर दिखा रहे हैं हमको, क्लास को डॉट से एक्सेस करते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है कि मैं चाहता हूँ कि ये हमारा जो फर्स्ट वाला जो सेक्शन है, ये वाला जो सेक्शन है और ये वाला जो सेक्शन है, तो मैं चाहता हूँ कि फर्स्ट वाला सेक्शन जो हो जाए कुछ यहाँ तक बड़ा आ जाए एंड सेकेंड वाला सेक्शन सेम रहे, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग करेंगे क्या, ये जो फर्स्ट वाला सेक्शन है तो डिव से तो एक्सेस कर रहे हैं तो ये भी बराबर ये भी बराबर, तो इसीलिए मेरे पास एक क्लास नाम का एक कीवर्ड आया और उसी क्लास को जैसे माई फर्स्ट डिव है इसको कॉपी करेंगे, ठीक है। माई फर्स्ट डिव को कॉपी करना है एंड यहाँ पे जाना है स्टाइल में, एंड अगर यहाँ पे क्लास है, ठीक है, अगर यहाँ पे क्लास है तो क्लास को किस चीज़ से एक्सेस करना है, डॉट से, एंड सो पेस्ट कर देंगे माई फर्स्ट डिव को, ठीक है, एंड करली ब्रेसेस ओपन एंड क्लोज, ठीक है। अब यहाँ पे मैं डाल देता हूँ width, width is equal to 500 pixel and height 100 pixel, background colour blue, ठीक है। अब देखो क्या होगा, ये जो डिव है और ये जो क्लास है, तो क्लास को मैंने क्या किया, डॉट से एक्सेस किया। यहाँ पे डॉट क्लास को अगर एक्सेस करना है तो डॉट से देखो, एंड आईडी को एक्सेस करना है तो हैश से। तो मैंने यहाँ पे क्लास माई फर्स्ट डिव लिखा हुआ है एंड यहाँ पे क्लास माई सेकेंड डिव लिखा हुआ है। तो ये क्लास को मैंने एक्सेस करना है मुझे, क्योंकि ये वाला सेक्शन को मुझे बड़ा करना है, ठीक है। तो ये वाला सेक्शन को मैंने यहाँ पे माई फर्स्ट डिव पे यहाँ पे कॉपी किया, क्लास था तो यहाँ पे डॉट मैंने लगाया एंड इसका प्रॉपर्टी मैंने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। विड्थ जो है मेरा फाइव, फाइव हंड्रेड पिक्सल होना चाहिए, हाइट जो है हंड्रेड पिक्सल होना चाहिए, बैकग्राउंड कलर जो है वो ब्लू होना चाहिए। तो गाइस अब क्या होगा, ठीक है, मैं इसको कमेंट कर देता हूँ। अब क्या होगा, अब ये होगा कि जहाँ ये पहले अपने बॉडी टैग में घुसेगा, ठीक है, ये माई फर्स्ट डिव ये बॉडी में घुसेगा और देखेगा कि कहाँ पे क्लास माई फर्स्ट डिव नाम का एक क्लास है। क्यों समझेगा एक ही क्लास है, क्योंकि इसके आगे में डॉट है। अगर इसके आगे में ये हैश रहता ना तो ये आईडी को समझता। इसके आईडी के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो ये फर्स्ट जब एक डॉट है तो ये कहाँ पे जाएगा, क्लास के पास जाएगा। क्लास एक यहाँ भी है और एक यहाँ भी है। तो फिर ये जाएगा, देखेगा अरे my first div, my first div वाला क्लास कहाँ पे है, तो यहाँ पे क्लास पे आएगा, ये पूरे क्लास पे जाएगा, जहाँ इसको माई फर्स्ट डिव मिलेगा उसका ये प्रॉपर्टी ये वाली इंप्लीमेंट कर देगा, ठीक है। जैसा कि ये क्लास है, माई फर्स्ट डिव है, यहाँ पे भी माई फर्स्ट डिव है। अभी ये आया, यहाँ पे आके रुक जाएगा, क्या देखेगा माई फर्स्ट डिव तो मुझे मिल ही गया, इसको इम्प्लीमेंट कर दो। ये सब चीज़ें पूरा जो भी है, तो इसका वेट तो पाँच सौ हो जाएगा, हाइट ये हो जाएगा, वन ये कलर ये हो जाएगा। देखो हो गया, दिख रहा है आपको, ये होता है क्लास, ठीक है। अब वैसे पहले क्या था, अगर मैं डिव को एक्सेस कर रहा था तो दोनों काम कर रहा था। अब यहाँ क्या हुआ, यहाँ मैंने क्लास का एक आइडेंटिफायर नाम दे दिया, जैसे माई फर्स्ट क्लास डिव, तो ये सिर्फ इसी पे काम कर रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि नहीं, ये तो मैंने इतना बड़ा कर दिया, एंड मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा है माई सेकेंड डिव है, इसको मैं चाहता हूँ कि नहीं इसे कुछ छोटा मैं रखूँ, तो इसे कॉपी करूँगा एंड देन इससे बाहर निकलूँगा, क्लास है तो डॉट से एक्सेस करूँगा, पेस्ट करूँगा यहाँ पे एंड करली ब्रेसेस ओपन एंड क्लोज, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे इसका कुछ देना है, विड्थ विड्थ दो सौ पिक्सल कर देता हूँ, ठीक है, एंड हाइट सौ पिक्सल कर देता हूँ एंड बैकग्राउंड कलर रेड कर देता हूँ, ठीक है। अब क्या होगा, माई फर्स्ट डिव तो आपने देख लिया कि विड्थ ये था, ये था, ये था, मैं पूरा इंप्लीमेंट कर दिया। अब ये माई सेकेंड डिव है तो क्लास के पास आगे डॉट है तो ये क्लास के पास जाएगा और बोलेगा भाई माई सेकेंड डिव कहाँ है, तो माई फर्स्ट डिव यहाँ पे लिखा हुआ है तो ये इंप्लीमेंट हो जाएगा। माई सेकेंड डिव है तो ये वाली डिव पे इंप्लीमेंट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो क्या होता है, देखा, ये होता है क्लास का फायदा। ऐसे हम लोग डिव पे डायरेक्ट हम लोग टैग को ही एक्सेस कर रहे थे यहाँ पे। अब क्लास का फायदा क्या हुआ मुझे कि सेम चीज़ें जो है वो मैंने इसको एक्सेस किया तो इसे मुझे ये वाला सेक्शन बड़ा कर दिया, मैं इसको चाहा छोटा कर दिया, मैं और चाहूँ इसको कुछ और कर, कर, कर दूँ तो फिर मुझे एक नीचे डिव लेना है तो एक अलग नाम दे देना है, माई थर्ड डिव कर देना है, माई सेकेंड डिव कर देना है, फोर्थ डिव कर देना है, जो भी हो नाम चेंज कर देना है, ठीक है। एंड ये मेरा हो गया। और मुझे करना क्या है इसमें, जैसे कहीं कहीं हम लोग देखते हैं कि जो दोनों सेम चीज़ें हैं, ये मान लिया कि ये तो ठीक है अलग एक अलग डिव है, ये एक अलग डिव है। अब मैं चाहता हूँ कि ये भी मेरा सेम हो और ये वाला भी मेरा सेम हो, तो हम लोग क्या करेंगे उसके लिए, हम लोग यही करेंगे ना, अगर मुझे मान लिया यहाँ पे क्लास दिया हुआ है, यहाँ पे क्लास दिया हुआ है और इम्प्लीमेंट मुझे करना है यहाँ पे दोनों चीज़ का, जैसे ये भी है, ये भी रहना चाहिए, ये भी रहना चाहिए, और मैं चाहता हूँ कि ये दोनों में जो कुछ चीज़ कॉमन हो, ठीक है, कॉमन हो, तो चीज़ें कॉमन हो इसके लिए क्या करनी होती है, इसके लिए करना ये होता है जैसे ये मेरा विड्थ ट्वेंटी पिक्सल ना रह के ये मेरा सेम एज इट इज़ ये रहे, कॉपी करो पेस्ट कर दो, क्लोजिंग छूट गया था। अब देखो दोनों सेम हो गया, ठीक है। तो जब दोनों सेम हो गया तो मैं क्यों इसको एंड इसको एक, ठीक है, इसको क्लास तो मान लिया कि क्लास में मेरा कोई और भी प्रॉपर्टीज इंप्लीमेंट हो रहा तो मैं क्लास को नहीं हटा सकता हूँ, मैं डायरेक्ट डिव से एक्सेस नहीं कर सकता हूँ, ठीक है, कर सकते हो आप, लेकिन और भी में तो बहुत सारे होते हैं डिव ना, तो इसीलिए हम लोग क्लास या आईडी के थ्रू एक्सेस करते हैं। तो यहाँ पे भी my first div, my second div, तो जब इम्प्ली प्रॉपर्टी जब दोनों में सेम यूज हो रही है तो क्यों ना मैं इसको एक हटा दूं, इसको पूरा हटा दूं यहाँ से, और क्या करूँ, इसी डिव में जाके, सॉरी इसी में, इसी क्लास में आके मैं भी यहाँ पे कॉमा दूँ एंड यहाँ पे आके पेस्ट कर दूँ, ठीक है, इस सेम पुशअप कोड को एंड रिफ्रेश करूँगा, देखो, ठीक है, अभी भी दोनों है। अब क्या हुआ, इससे फ़ायदा क्या हुआ कि हम लोग इसी सेम कोड को दो दो बार लिख रहे थे, ठीक है, सेम कोड को हम लोग दो दो बार लिख रहे थे, लेकिन अभी क्या हुआ, ये प्रॉपर्टी सेम है and my first div my second div दोनों एक ही वाले कोड में, ऐसे यहाँ पे नीचे लिखना पड़ रहा था विड्थ ये, हाइट ये, बैकग्राउंड ये, ठीक है। अगर मुझे एक्सेस करना है सिर्फ दोनों को सेम चाहिए तो बस यहाँ पे सिंपल सी बात है, क्लास दे दिया, यहाँ पे भी क्लास दे दिया, इसके अंदर मैं प्रॉपर्टी को डिफाइन कर दिया, ठीक है। तो ये होता है मेरा क्लास, ठीक है। अगर आपको अभी भी वीडियो समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको फिर से एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा क्लास एंड डिव के बारे में, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।